दोस्तों, Ghaziabad Kanpur expressway जो कि एक four lane access control greenfield expressway है, इस expressway से जुड़ी एक और लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस expressway का बजट कितना तय किया गया है, यह कितना लंबा होगा, इसका कितना प्रतिशत काम पूरा हो चुका है और अभी इसकी लेटेस्ट अपडेट क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं All Indiaaffairs. दरअसल दोस्तों, गाजियाबाद से कानपुर तक बनने वाले इस expressway की लंबाई तीन सौ अस्सी किलोमीटर है। पहले इस expressway को कानपुर से हावड़पुर तक बनाया जाना था, लेकिन अभी उत्तर प्रदेश में जो जेवर एयरपोर्ट बन रहा है उसके लिए नया रास्ता बनाना था और इसीलिए Ghaziabad Kanpur expressway में कुछ रूट पर चेंज किया गया है। यह expressway गाजियाबाद से शुरू होगा, कन्नौज उन्नाव से होते हुए कानपुर तक जाएगा और बताया जा रहा है कि जब इस रूट पर वाहनों की संख्या बढ़ जाएगी तब इसे फ्यूचर में सिक्स लेन कर दिया जाएगा। नाही का कहना है कि इस expressway का डीपीआर रिपोर्ट तैयार किया जा रहा है और केंद्र सरकार से अप्रूवल मिलने के बाद भूमि अधिग्रहण का काम शुरू कर दिया जाएगा। नाही का कहना है कि जब तक भूमि अधिग्रहण का काम शुरू नहीं होगा और नब्बे प्रतिशत भूमि अधिग्रहण कंप्लीट नहीं होगा तब तक कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट नहीं होगा। यानी कि इतना तो कंफर्म है कि डीपीआर रिपोर्ट जारी होने के बाद भूमि अधिग्रहण का काम स्टार्ट हो जाएगा और फिर टेंडर भी जारी कर दिया जाएगा। लेकिन expressway का निर्माण तभी शुरू होगा जब नब्बे प्रतिशत भूमि अधिग्रहण हो जाएगा। नाही के ऑफिसर्स का कहना है कि अगले दो से तीन महीने में डीपीआर रिपोर्ट को अप्रूवल मिल जाएगी और फिर सिर्फ एक साल के अंदर जमीन अधिग्रहण का काम पूरा कर लिया जाएगा। अगर बात करें इस expressway के बजट की तो अभी इसका बजट तय नहीं किया गया है, क्योंकि किसी भी प्रोजेक्ट का कितना लागत आएगा उसके लिए भूमि अधिग्रहण और निर्माण दोनों का खर्च कैलकुलेट किया जाता है और इसलिए कहा जा रहा है कि जब डीपीआर रिपोर्ट तैयार कर लिया जाएगा तो इसका बजट भी तय कर दिया जाएगा। और ये भी बताया जा रहा है कि दो हज़ार छब्बीस तक इस expressway का निर्माण कार्य पूरा कर लिया जाएगा। इसके ऑपरेशनल होने पर वेस्टअप के लोगों को लखनऊ कानपुर जाने के लिए एक एक्स्ट्रा रूट मिल जाएगा। अभी तक लोग यमुना expressway से होते हुए लखनऊ जाते थे। पहले गाजियाबाद से कानपुर जाने में छह घंटे का समय लगता था, लेकिन अब ये समय घटकर सिर्फ तीन घंटे तक रह जाएगा। इससे उत्तर प्रदेश के अलग अलग शहरों तक कनेक्टिविटी बढ़ेगी। इस expressway के निर्माण से गाजियाबाद और उसके आसपास के इलाकों में संपत्ति यानी कि रियल एस्टेट की मांग बढ़ेगी। अपार्टमेंट, फ्लैट और जमीन की कीमत भी बढ़ जाएगी, जिससे कि हमारे किसान भाइयों के साथ साथ आम लोगों को भी फायदा होगा। कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश के विकास में इस expressway का बड़ा योगदान होगा। तो दोस्तों, ये थी Ghaziabad Kanpur expressway की पूरी जानकारी। आपको क्या लगता है गाइस, क्या ये expressway दो हज़ार छब्बीस तक बनकर तैयार हो जाएगा? आप अपने राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और अपने देश के किसी भी लेटेस्ट प्रोडक्ट के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल से जरूर जुड़िए। Now thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी।